इस वक्त micro:bit का एक ग्लोबल चैलेंज 8 से 18 ईयर ओल्ड स्टूडेंट्स के लिए खुला हुआ है। इसकी last date of submission fifteenth जुलाई 2022 है। इस चैलेंज का नाम है do your bit. तो अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स में इंटरेस्ट है तो आप कंसिडर कर सकते हो कि आप इस ग्लोबल कंपटीशन में पार्टिसिपेट करो। तो do your bit micro:bit challenge जो है वो यूनाइटेड नेशंस के जो सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उन पे बेस्ड है। तो ये सत्रह गोल्स क्या हैं? जैसे पॉवर्टी रिडक्शन, जैसे zero hunger, good health and wellbeing, quality education, gender equality, clean water, clean energy और इस तरीके से दस और गोल्स हैं। इन सब की इंफॉर्मेशन ऑनलाइन अवेलेबल है। इनफैक्ट मैं जो भी आपको दिखा रहा हूँ ये सब micro:bit की वेबसाइट से ही मैंने लिया है और मैं अभी बाद में आपको वेबसाइट भी दिखाऊंगा। तो टू एक्सप्लेन कि इस चैलेंज में आपको करना क्या है, आपको इन सत्रह में से किसी भी किसी भी आप गोल को चुन सकते हो और उसके अराउंड कोई जो प्रॉब्लम है उसका आपको सोल्यूशन ढूंढना है using a micro:bit. So for example हमारा गोल नंबर थ्री है गुड हेल्थ एंड वेलबींग। तो अगर गुड हेल्थ एंड वेलबींग का हमारा गोल है तो आप अपने से ये सवाल पूछ सकते हो कि how can you be healthy, कि अगर आपको हेल्दी एंड फिट रहना है तो आप अपने लिए क्या प्लान बनाओगे। सो फॉर एग्जांपल आपका प्लान हो सकता है कि आप कहो कि मुझे रोज़ एक्सरसाइज करनी है या रोज़ कोई स्पोर्ट्स खेलना है या न्यूट्रिशियस हेल्दी डाइट खानी है या मुझको टाइम पे सोना है ताकि मुझे एडिक्वेट स्लीप जो है मिल जाए, या मे बी आपका गोल हो सकता है कि मुझे दो बार दिन में ब्रश करना है या अपनी पर्सनल हाइजीन के बारे में कुछ और, जैसे रेगुलरली वॉशिंग हैंड्स। तो अगर ये आपके गोल्स हैं टू रिमेन हेल्दी, तो फिर आपको सोचना है कि कैसे आप micro:bit को यूज़ करते हुए इन गोल्स को अचीव कर सकते हो। सो फॉर एग्जांपल मैं आपको कुछ प्रोजेक्ट्स दिखा रहा हूँ जो स्टूडेंट्स ने बनाए थे पिछले साल के, ये विनर्स हैं। इन स्टूडेंट्स ने बनाया है कि एक्सरसाइज इज़ द की, तो इन्होंने micro:bit को यूज़ किया है टू एनकरेज फिजिकल एक्टिविटी। तो इन्होंने डिवाइस क्या बनाया है, ये जो micro:bit, पहला micro:bit है, ये एक स्टेप काउंटर है। तो जितना आप चलते हो उतनी स्टेप्स आप लेते हो या एक्सरसाइज आप करते हो तो इसका काउंट बढ़ता है। और जब इसका काउंट 1000 हो जाता है तो ये वाला micro:bit दूसरा micro:bit को सिग्नल भेजता है और फिर ये micro:bit आपको 15 minutes of screen time allow करता है।
ये काफ़ी इंटरेस्टिंग उन्होंने सोल्यूशन निकाला है यूजिंग अ micro:bit, और जो उन्होंने प्रोग्राम बनाया है वो बहुत सिंपल है, पर पॉइंट ये है कि उन्होंने micro:bit को यूज़ करके एक्सरसाइज करना थोड़ा कूल बना दिया है, और उसके बाद उन्होंने अपने सोल्यूशन का प्रोटोटाइप भी बनाया है। वैसे ही एक और ये प्रोजेक्ट है, इसमें भी एक्सरसाइज से कनेक्टेड है, पर इसमें क्या है कि जब आप एक्सरसाइज कर रहे हो तो आप इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहे हो। जब आप एक्सरसाइज कर रहे हो जूते के अंदर पीजो लगे हुए हैं और हर स्टेप पे ये थोड़ा सा तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं और उसको स्टोर करके फिर आप बाद में अपना डिवाइस जो है उसको चार्ज कर सकते हो। तो जब हम हेल्थ और वेलबींग की बात कर रहे हैं तो वेलबींग में हम केवल फिज़िकल हेल्थ की बात ही नहीं करते, हम मेंटल हेल्थ की बात भी करते हैं कि आप स्ट्रेस्ड तो नहीं हो, आप कितने खुश हो। तो फॉर एग्जांपल कोविड की वजह से अगर आप दो साल घर पे बैठे थे, स्कूल नहीं चल रहा था, आप फ्रेंड से नहीं मिल रहे थे, तो वो काफ़ी स्ट्रेसफुल पीरियड था, you know, जिसका मेंटल हेल्थ पे बहुत एडवर्स इम्पैक्ट पड़ता है, या एग्ज़ाम से पहले जो आपको स्ट्रेस हो जाती है। तो मान लो आप ये प्रॉब्लम चुनते हो कि मैं मेंटल हेल्थ पे काम करूँ, करूँगा या करूँगी, तो फिर आपको सोचना है कि आपका प्लान क्या हो सकता है। तो आपका प्लान हो सकता है मे बी कि आप कह रहे हो कि how to stay काम या how to smile more often, because being calm and smiling जो है वो आपको मेंटली ज़्यादा हेल्दी बनाते हैं। या maybe have more gratitude, you know, be thankful for what you have, या मेक मोर फ्रेंड्स, या हैव फन, या लिमिट योर स्क्रीन टाइम कि सोने जाने से पहले मैं टिकटॉक या स्नैपचैट या इस तरीके की चीज़ें नहीं देखूंगा या नहीं देखूंगी, क्योंकि ये देख के अगर आप थोड़े एग्रीवेटेड हो जाते हो तो फिर आपकी स्लीप जो है वो अच्छी नहीं होती है। या मे बी आप इमोशनल अवेयरनेस के बारे में कुछ बनाना चाहते हो, या आप बनाना चाहते हो कि अगर आपका कोई फ्रेंड है जिसको you know कोई नेगेटिव इमोशंस की ग्रिप में है, एंगर या एंग्जाइटी या स्ट्रेस, तो उसकी हेल्प के लिए, अपने फ्रेंड्स की हेल्प के लिए आप कोई सोल्यूशन सोच सकते हो, या how to learn new things, be happy. तो इस किस्म के गोल्स आपके हो सकते हैं टू बी मेंटली हेल्दी। और इस चैलेंज में फिर आपको क्या करना है, आपको सोचना है कि आप कैसे micro:bit यूज़ करके इन गोल्स या इनमें से एक या ज़्यादा गोल्स को आप अकम्प्लिश कर सकते हो, इनको पूरा कर सकते हो। तो एज एन एग्जाम्पल ये एक कामिंग एलईडी का प्रोजेक्ट है जो कि डीप ब्रीदिंग में हेल्प करता है। डीप ब्रीदिंग हमारे को मेंटली काम होने में हेल्प करती है। तो ये बहुत सिंपल सा प्रोजेक्ट है। इसमें ये एक जो एलईडीज़ हैं ये एक सर्टन रेट पर ग्लो कर रही हैं और आपको ब्रीथ करना है, जैसे तो सिंपल सा प्रोग्राम है, पर ये रिमाइंड कर रहा है आपको कि आपको डीप ब्रीदिंग करनी है अगर आप स्ट्रेस्ड फील कर रहे हो। या ये एक और सिंपल प्रोजेक्ट है मेंटल हेल्थ के लिए, send a smile, spread a little happiness. और ये भी बहुत सिंपल प्रोग्राम है। आप अगर अपने micro:bit में ए बटन प्रेस करोगे तो micro:bit का रेडियो फंक्शन यूज़ करते हुए दूसरा जो रिसीविंग micro:bit है उसमें एक स्माइली फेस आ जाएगा। तो मान लो वो आपके फ्रेंड के पास था और आपका फ्रेंड वापस आपको एक स्माइली फेस भेज रहा है, reminding each other smile and stay happy. या मान लो आप गोल नंबर यूनाइटेड नेशंस का जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर थर्टीन है, जो क्लाइमेट एक्शन के ऊपर है, जो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है और क्लाइमेट चेंज हो रहा है, आप इस प्रॉब्लम के ऊपर कोई सोल्यूशन सोचना चाहते हो तो आप आ, कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको दिखा रहा हूँ कि ये स्टूडेंट्स ने बनाया था using a micro:bit how to protect birds. तो इन्होंने क्या बनाया है कि ये जहाँ रहते हैं, और ये बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि आपको, आप अपने स्कूल, अपने शहर, अपने टाउन, अपने गांव, यहाँ कोई प्रॉब्लम अगर आ रही है तो आप उसका सोल्यूशन सोच सकते हो। तो इनके यहाँ पे ये प्रॉब्लम क्या है कि जब टोरेंशियल रेन होती है, बहुत ज़्यादा बारिश होती है, तो पानी का लेवल जो है वो बढ़ता है और चिड़ियाएँ जो अपना घोंसला बना के रखती हैं छोटे छोटे फ्लोटिंग उसमें, वो जो है उनको टूटने का डर होता है। तो इन्होंने जो सोल्यूशन बनाया है कि जब पानी का लेवल जब बढ़ेगा तो एक सिग्नल जाएगा और ये सर्वो मोटर से जो घोंसला है उसको सेफ जगह पे खींच लिया जाएगा और आपको एक मैसेज भी मिलता है अपने फ़ोन पर कि नेस्ट जो है इसको पुल किया गया था क्योंकि पानी का लेवल बढ़ रहा था। और ये पूरा प्रोटोटाइप जो है ये सोलर पावर्ड है। तो इन्होंने क्लाइमेट चेंज और क्लीन एनर्जी दोनों पे बनाया है ये वाला प्रोजेक्ट। तो कुछ और एग्जांपल्स हैं, जैसे किसी टीम ने सोलर पावर्ड बोट बनाई है, किसी और टीम ने इंटेलिजेंट पार्सल डिसइंफेक्टेंट बनाया है कि इस इसके अंदर यूवी लाइट्स लगी हुई हैं, पोस्टमैन इसको पार्सल को अंदर छोड़ता है, बंद कर देता है और उसके बाद यूवी लाइट्स के थ्रू डिसइंफेक्ट होने की प्रोसेस शुरू हो जाती है। जब प्रोसेस ख़त्म हो जाती है तो इसमें अंदर लगा micro:bit एक एक आपको मैसेज भेज देता है, एक क्यूआर कोड भेजता है और आप क्यूआर कोड के को यूज़ करते हुए ये इसको खोल सकते हो। तो आपको सोचना चाहिए कि कौन सी प्रॉब्लम है जो आप सॉल्व करना चाहते हो। वो आपकी पर्सनल प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे how to be more healthy, या आपके स्कूल की कोई प्रॉब्लम हो सकती है। मान लो बच्चे लाइट्स खुली छोड़ जाते हैं या बच्चे आ, पानी का नलका खुला छोड़ जाते हैं, तो उसका कोई सोल्यूशन आप micro:bit यूज़ करते हुए क्या सोच सकते हो। या आपके गांव या शहर में पोल्यूशन की प्रॉब्लम है तो उसका क्या सोल्यूशन हो सकता है। तो आपको इस किस्म से कोई प्रॉब्लम का सोल्यूशन सोचना है और फिर देखना है कि कैसे वहाँ पे micro:bit यूज़ हो सकता है।
तो ये जितनी जानकारी है ये सारी मैंने micro:bit की वेबसाइट से ली है, microbit dot org slash projects slash do your bit. ये मैं यू आर एल जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे डाल दूंगा। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आपको क्या करना क्या है कि ये 15 जुलाई तक ये चैलेंज खुला हुआ है और 8 to 18 year old students इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। या तो वो सोलो अपने आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं या फिर यानी कि इंडिविजुअली पार्टिसिपेट कर सकते हैं या team of up to 3 members में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और 8 टू 14 ईयर्स ओल्ड के लिए दो कैटेगरीज हैं। एक है कि केवल आपको आइडिया देना है, इवन अगर आपके पास micro:bit नहीं है तब भी आप इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सकते हो। जैसे इन स्टूडेंट्स ने केवल एक पोस्टर बनाया है समझाते हुए कि ये एस्थमा की जो प्रॉब्लम है उसको उसका कोई सोल्यूशन है। तो इन्होंने micro:bit नहीं यूज़ किया है, कोई प्रोटोटाइप नहीं बनाया है, केवल आइडिया दिया है कि सोल्यूशन क्या होगा। तो अगर आप 8 टू 14 ईयर्स ओल्ड की कैटेगरी में हो तो आप आइडिया ओनली इस पे भी जा सकते हो, इवन अगर आपके पास micro:bit नहीं है तब भी। या अगर आपके पास micro:bit है तो आप प्रॉपर एक प्रोटोटाइप बना सकते हो जिसको आपको फिर डिज़ाइन भी करना है और उसका कोड भी लिखना है। पर अगर आप 15 टू 18 इयर्स ओल्ड कैटेगरी में हो तो आपको डेफिनेटली डिज़ाइन करना है प्रोटोटाइप और उसको कोड करना है। और जो चेकलिस्ट है वो फेयरली सिंपल है कि एंटर कैसे आप करोगे, आपको बताना है कि कौन सी कैटेगरी होगी, कौन सा ग्लोबल गोल आपने चुना है, आपका प्रोजेक्ट का नाम क्या है, उसका एक रिटन स्टेटमेंट समझाते हुए कि आपका प्रोजेक्ट क्या है, क्यों आपने बनाया, किस प्रॉब्लम का सोल्यूशन वो देता है आपको। आपको अगर आपने प्रोटोटाइप बनाया है तो आपको उसका कोड भी देना है और आपको फ़ोटोज़ और वीडियो जो है अपने प्रोजेक्ट का वो भी देना है अगर आपने कैटेगरी नंबर 2 या कैटेगरी नंबर 3 में आप पार्टिसिपेट कर रहे हो। तो जब आपका ये सब तैयार हो जाएगा तो आप यहाँ एंटर द चैलेंज करके बेसिक सी इन्फॉर्मेशन आपको देनी है। आपको या तो अपने पेरेंट की कंसेंट चाहिए होगी या अपने टीचर की कंसेंट चाहिए होगी to participate in this competition. So I hope आप कंसिडर करोगे ये micro:bit का do your bit global challenge में पार्टिसिपेट करने का। अगर आपको कुछ और क्वेश्चंस हैं तो आप नीचे यूट्यूब में नीचे कमेंट्स में पोस्ट कर दो। I will try my best to answer those questions.